यह कहानी एक छोटे से राज्य की है, जहाँ राजा विक्रम और रानी शारदा का प्रेम सच्चे दिल से हुआ था। राजा विक्रम न केवल एक बहादुर और न्यायप्रिय शासक थे, बल्कि अपनी पत्नी रानी शारदा से गहरा प्रेम करते थे। रानी शारदा भी अपने पति को अपने जीवन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा मानती थीं। दोनों के बीच का प्यार राज्य भर में आदर्श माना जाता था। लेकिन एक ऐसी घटना घटी जिसने उनकी प्रेम कहानी को अधूरा छोड़ दिया। एक रात रानी शारदा ने एक अजीब सा स्वप्न देखा। स्वप्न में वह अपने महल से बाहर एक घने जंगल में खो जाती हैं और वहीं उसे एक रहस्यमयी व्यक्ति मिलता है। वह व्यक्ति अजनबी था, लेकिन उसकी आँखों में एक अनजानी पहचान थी। वह व्यक्ति रानी से कहता है, तुम्हारा और विक्रम का प्यार एक बहुत बड़ी परीक्षा से गुजरने वाला है। तुम दोनों को एक ऐसे मोड़ पर आकर फैसला लेना होगा जहाँ प्यार और ज़िम्मेदारी के बीच चयन करना पड़ेगा। स्वप्न में यह शब्द सुनकर रानी शारदा घबराई, लेकिन जब वह जागी तो उसे लगा कि यह सिर्फ़ एक सपना था। लेकिन फिर भी वह कुछ दिनों तक इस रहस्यमय स्वप्न को भूल नहीं पाई। वह इस बारे में राजा विक्रम से कुछ नहीं कह सकी, क्योंकि उसे डर था कि कहीं यह सपना कोई भविष्यवाणी तो नहीं। कुछ समय बाद राज्य में युद्ध की स्थिति उत्पन्न हो गई। को अपने राज्य की रक्षा के लिए युद्ध में भाग लेना पड़ा। रानी शारदा अपने पति को युद्ध के लिए जाते देख बेहद दुखी हुई, लेकिन लेकिन उसने अपनी ज़िम्मेदारी समझी और सौरभ को विदाई दी। विक्रम ने अपनी पत्नी से वादा किया कि वह जल्दी लौटेगा और युद्ध की कठिनाइयाँ दूर करेगा। लेकिन युद्ध के दौरान राजा विक्रम ने एक रहस्यमयी और अजीब शक्ति का सामना किया। युद्ध के मैदान में एक काले जादूगर का प्रकोप था, जिसने विक्रम की मानसिक स्थिति पर गहरा प्रभाव डाला। जादूगर ने विक्रम को मानसिक भ्रम में डाल दिया और विक्रम को विश्वास हो गया कि रानी शारदा अब उसका साथ नहीं दे रही है, बल्कि उसके खिलाफ हो गई है। राजा विक्रम का मानसिक संतुलन पूरी तरह से बिगड़ चुका था। वह घर लौटने के बाद रानी शारदा से बिल्कुल बदल चुका था।
उसने रानी से बहुत दूरी बना ली और उसका विश्वास करना बंद कर दिया। रानी शारदा को भी यह परिवर्तन देखना बहुत दुखदाई था, लेकिन वह अपने पति को पहले जैसा बनाने की कोशिश करती रही। रानी शारदा ने विक्रम से कई बार यह सवाल किया कि वह क्यों बदल गए हैं, लेकिन विक्रम का उत्तर हमेशा वही होता, तुम मेरे साथ नहीं हो, तुमने मुझे धोखा दिया है। रानी शारदा ने कई बार यह समझाने की कोशिश की कि विक्रम को कोई भ्रम हो रहा है, लेकिन विक्रम का विश्वास पूरी तरह से टूट चुका था। एक दिन रानी शारदा ने उस अजनबी व्यक्ति को फिर से अपने महल के बाहर देखा जो उसने स्वप्न में देखा था। वह वही व्यक्ति था, लेकिन अब वह और भी रहस्यमयी लग रहा था। वह व्यक्ति रानी शारदा के पास आया और कहा, अब समय आ गया है कि तुम विक्रम से सच बोलो। वह तुमसे प्यार करता है, लेकिन तुम दोनों के बीच एक ऐसी कड़ी है जिसे तोड़ना होगा। रानी शारदा ने चुपचाप उस व्यक्ति की बात सुनी और फिर पूछा, क्या आप मुझे यह बता सकते हैं कि यह सब क्यों हो रहा है? क्यों विक्रम मुझसे दूर हो गया है? वह व्यक्ति मुस्कुराया और बोला, क्योंकि विक्रम को वह शक्ति मिली है जो उसे भ्रमित करती है। यह एक पुरानी दैवीय परीक्षा है जो केवल तुम दोनों के प्रेम से हल हो सकती है। तुम्हें विक्रम के दिल का विश्वास फिर से जीतने के लिए एक आखिरी कदम उठाना होगा। रानी शारदा को उस रहस्यमयी व्यक्ति की बात समझ में आई और उसने विक्रम से मिलकर उसे पूरी सच्चाई बताने का फैसला किया। लेकिन जैसे ही वह विक्रम के पास पहुँची, विक्रम ने उसकी बातें सुनने से इनकार कर दिया। उसकी आँखों में अब वही अजनबी ठंडक और शक था। वह रानी से बहुत दूर हो गया था और रानी शारदा का दिल टूट चुका था। रानी शारदा ने विक्रम को अपने दिल की पूरी बात बताई और कहा, प्रिय, तुम्हें मुझ पर विश्वास करना चाहिए। हम दोनों के बीच जो प्यार था वह कभी खत्म नहीं हो सकता, लेकिन तुम्हें अपनी मानसिक स्थिति को ठीक करना होगा और हमें एक साथ यह लड़ाई लड़नी होगी। विक्रम ने उसकी बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया। वह इतना अंधा हो चुका था कि वह अपनी पत्नी के सच्चे प्रेम को भी पहचान नहीं पा रहा था। अंततः रानी शारदा ने महसूस किया कि विक्रम की मानसिक स्थिति अब ठीक नहीं हो सकती थी। वह अपने पति को पूरी तरह से खो चुकी थी।
रानी शारदा ने एक दिन अपने महल में अकेले बैठकर सोचते हुए कहा, प्रेम अगर सच्चा होता है तो कभी खत्म नहीं होता, लेकिन कभी-कभी परिस्थिति और मानसिक स्थिति हमारे बीच दीवार बना देती है। रानी शारदा ने राजा विक्रम को हमेशा के लिए छोड़ने का निर्णय लिया, लेकिन वह जानती थी कि उनका प्यार कभी मरने वाला नहीं था। उनके बीच जो प्यार था वह हमेशा एक अधूरी प्रेम कहानी की तरह रह जाएगा, जिसे किसी ने कभी पूरा नहीं किया। रानी शारदा और राजा विक्रम की प्रेम कहानी एक अधूरी कहानी बनकर रह गई। दोनों का प्यार सच्चा था, लेकिन जीवन के रहस्यमय मोड़ों और मानसिक उलझनों ने उन्हें अलग कर दिया। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि प्रेम सच्चा होता है, लेकिन कभी-कभी समय, भ्रम और परिस्थितियाँ उसे अधूरा बना देती हैं।